हेलो बच्चों कैसे हो आपका स्वागत रिपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहे हैं समाजी विज्ञान का चैप्टर नमबर 26 यह चैप्टर जो होगा इन्वार्मेंचल डिग्रेशन और डिजास्टन मनेजमेंट यानि परयावरंचरन तथा आपदा परबंधन जो काफी महतपून है हर एक क्लास के बच्चों के लिए चाहे वो सीवेसी में पढ़ते हो चाहे सभी बच्चों के लिए बहुत ही काफी महतपून होने वाला है उनके लिए भी अमरीत तुल्य रहेगा यह टॉपिक ठीक है लेकिन आपको पता है कि चप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं सदेव कहता हूं जिसको आपको सोचना भी चाहिए विचार भी करना च चाहिए वो यह है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए क्योंकि अधूरा जनकारी सदेव खतरनाक होता है साथ में इंपोरेंट बात यह रहता है अगर आप पहली वार वीडियो देख रहे हो तो लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोवल बढ़ता है सब्सक जो है आप सेल जरूर करो ठीक है वर सब स्टेटस पे भी लगाओ दोस्तों आने सेंटर जे कई मानने में बहुत से बचों के लिए हेलफुल है चाहे हो एर्थ क्लास हो 9,10,11,12 हो चाहे हो न इस बोर्ड के बच्चे हो ठीक है चाहे बीए एम्मे के बच्चे हो सभी क्लासो के लिए कुछ न कुछ तो डर में उप लख है तो इसलिए आपके लिए जरूरी है कि आप सासथ कर कर के बाद में है द्यार चेनल को चैनल को आप्त ना ओमस्म कर्णा धस्लें करके जो हैं अपने पास सेफ कृणा है वर ने आगश में लेकिन आप दिखते हमारा आश टौ कि आरोपने, पर खेवानों कि आरोपने, But always, if your self दोब dall अपूं है्क आरोपने तेवारा। कि आरोपने, आरोपने आरोपने औा यवारर आक्ति, आरोपने आरोपने, आरोपने great पारेंनीज जातिक, 29 crisp此कितन आरोपने nuts, आरोपने आरोपने, call 10 mist कि आरोपने, का फन्हें कि इजसと है इंट सेदि हमालेड प्राइब शीट है अभरन इड फॉल्ड ताफ ट्र från ध प्रीansen ऑे THEघन अर्जग मेश्क टो रहन वर अहां हंट the climate condition is change in a different place in different seasons if you observe that the involved evolution of the environment of the same place as over two period of 20 or 30 years you will be find that the environment of that place has a change and some changes take place and naturally while there are others as causing by the activities of human beings this is important here even the human made involvement has been to undergoings changes over a period of the time and place and there has been to notable changes in human reliance the skyscrapers that you see to today in many cities that are not present about 20 years ago a number of villages has been to development into the town and cities and mega cities here to means of transport and communications has been to revolutionize it all these changes and development show the dynamic nature of environment and absorb things and understand the kind of changes that take taken place within the last couple of years in there are human made an environment in the city or village where you leaves are not there is a change every notable this is important the environmental is dynamics is a nature and keep on changing this is a short form here the moment is a dynamic and nature and keeps on changing environment and keeps on changing the environment of environment and being that the environment has been पर्यावर्ण का मतलब यह बदलाब आपने देखा होगा जो पर्यावर्ण के पहली इस्तिती आज वह इस्तिती नहीं है और इसके सबसे महत्पूर्ण सेस्ताओं में से इसकी गत्शिलता है क्योंकि यह हमेसा बदलती ही रहती है और यह लगातार बदलता ही रहता है नहीं होती है आपको पता ही होना चाहिए कि इतिहास जो होती है हर समय अलग होती है उधारन के लिए माले का मार्शतल से भीन है और वहां वर्षवत दर्शकों में एक जैसा नहीं रहा है अगर यही बात यहां तुलना के रूप में हमने किया है मरुस्थल के छेतर के ले लिया और हिमाले का छेतर आप देख सकते हो कि हिमाले कितना ठंडा रहती है और मरुस्थल के छेतर में कई दर्शक तो गर्मियां ही पड़ रही होती है तो दोनों में कितना अंतर देखने को मिल रहा है एक गरम छेतर है तो एक बिल्कुल ठंडा छेतर है और विबिन मौसमों और विबिन अस्तानों पर जो जलवाई भी दशाएं बदलती ही रहती है यानि चेंजवल हमेसा होता ही रहता है यदि आप एक ही जगा के पर्यावरन क बदला हुआ ही नजर आएगा और कुछ परिवर्तन प्राकिति रूप से होते हैं जबकि धुसरे परिवर्तन मनुश्री गत्विदियों कारण होती है के दें प्राकितिक से तो आज की समय में कमी देखने को मिला है लेकिन मानव गतिविदियों के कारण परियावरन बहुत हद तक चेंज हो चुकी है और इसका प्रकॉब आज के समय में आप देख सकते हो तो यह काफी महत पूर्ण होता है क्योंकि जो प्रयावरन में गत्विदियां होती है उससे टमप्रेचर बढ़ता है हिंडिटी आती है तो लोग परसान होंगी और आने वाला समय में यह बहु निर्मान परयावरन भी समय और स्थान के साथ सदे भी बदलती हुई नजर आती है माना वास में लेकिनिये परवर्तन हुए हैं देखा जाये तो माना वास में बहुत काफी आपको परवर्तन देखने को मिला होगा कहां गाउं और कहां कस्भा कहां साहर कहां मान अगर कहते देखते हैं 20 साल पहले मजदूद नहीं थी जनल सी बात है 20 साल पहले कि आप दुनिया देख लो आज समय की दुनिया देख लो बहुत ही आपको चेंजिस नजर आएगा और देखा जाए तो इसमें जो है बहुत से गाउं कस्वे सहरे मान नगरों में बदला आप देखने को म मानव निडमीत पर्यावरण का अवलोकन करी और सोची और समझो कि यहां पर पिछले कुछ वर्षों में किस परकार से परवर्तन हुआ है और वहां जो परवर्तन हुए हैं क्या वो लेक्नी हैं या नहीं है तो यह कभी महत्पून है अब देखिए साब सब्स बात कर समझ स कि परया और प्राकित में कथ शीलतर और बद्लाया चीर रहता ही रहता है सल्सक्वान जाता है स्ल्पेज। इसल्ट ने Patrol इंपर्टन के ळम शुरार्द से अब क्यों है और वेल्फर और शुर्वालत रओ यह वार जायो जू आजगी जात जो, थाल्वनें दो देफ जो बादो बादो जान अजग दोग, जात वाल जायो, गर्ण है जायो ऑल चीनिरmy लादोर नीजे, जायो, आ ही जायो, for the life and support large number of life forms we are dependent on the environment for our food shatter water air soil energy medicines fiber raw materials and many other things this is the most important point here there are food shatter water air soil energy medicine fibers raw materials and many other things the environment is a maintenance atmospheric composition and protect all kind of life on earth from harmful effect of solar radiation but in the spite of all this benefit we find that quality of environment is a deterioration and it is a basic regarding to constantly it is not only that resource of environment are beginning or irritationally utilized we are contribute or dangerous to be it is a pollution it's important here उसके प्रशात आगे हमारा आया है पर्यावरन का महत्व देकि पर्यावरन का महत्व नहीं है और पर्यावरन के महत्व काफी महत्व पून्ध रहता है जर्नली देखा जा तो हर जीब जन्तु परियावरन में ही संरक्षित है और परियावरन में इवन कि मनुष्य भी संरक्षित है लेकिन मनुष्य जो है अपनी गुद्धी का आधिक इस्तमाल कर लिया है और परियावरन को नश्ट कर रहा है लेकिन फ्यूचर को उसने कभी नहीं देखा और हमने हर जग ये ऐसा क्यूं कहा गया है, पर्यावरन हमारे जीवन का धार है, और वास्ता में ये मानव सही सभी जीवों की वृद्धी विकास और उनके जीवन को प्रभावित सदेव करते रहते हैं, हमारी सभी परकार के शक्ता पर्यावरन से ही पूरी होती है, हमारी सारे गत्विदिया और सारी अफशक्ताएं पर्यावरन से ही पूरा होता है फिर भी हम पर्यावरन को जो है आख बंद करके नश्ट किये जा रहे हैं तो इसका अर्थ क्या हुआ यह जीवन के लिए बुनियादी जरूरतों कि आप पूर्ती करता है और असंग के जीवों का भारन पोशन करता है और हम भोजन अवाज जल हवा मित्टी उर्जा दवाई या फाइवर कच्छे पदार आधी के लिए पर्यावरन पर ही निर्वर है तो देखिए हमारी पूरी निर्वरता पर्यावरन के उपर है फिर भी हम पर्यावरन को नश्ट करते चले जा रहे हैं तो क्या आने वाला समय में पर्यावरन को हम जिस तरह से नश्ट कर रहे हैं क्या हमारा अस्तित्व बच पाएगा बहुत ही दुसकम वसब्द है और इस कि इसका आप स्वयम ही समझदार हो पर्यावरन हम सारे जीव जन्तू का यह भालन पोशन करता है कहते कीरे से लेकर मनुश्य तका मनुश्य से लेकर पेर पौदे सब महतपून हैं लेकिन इंसानों की गत्विद्यों कारण यह नस्ट आए दिन होते रहे हैं पर्यावरन के समझ सकती हो लेकिन इस सभी हलावों के होते हुए भी पर्यावरन बिगरती चली जा रही है और यह बहुत ही चिंता का विशह है और यह चिंता विश्व व्यापी है कहते हैं आज सरकार हमें सब चीज़ को सुबदा दे रही है मैं एक ही बात कहता हूं मुझे हैं तो वह जूज रहे थी लेकिन जो इन्वार्मेंट में आपकी गत्विदियों के कारण चेंज हो रहा है वह मनुष्य जीवन के सुद्व के लिए बहुत खतरे का सबब हो सकता है कि कहते हैं जब इंसान जीवित रहेंगे तभी तो आपकी अशक्ताओं को मानेंगे या आपके बनाए चलाए चलेंगे लेकिन जब इंसानी जीवित नहीं रहेंगे तो इस रूप लेक्रोशन का क्या और इन महतुपूंता को क्या इसलिए सबसे महतुपून है पर्यावरन को बनाए रखना और देखा जाए तो मनुष्य के कारण जो है यह सारे हलात आज के समय म से हो रहा है और हम पर्यावरन को पर दुसरों में बड़ी खतरनाक तरी से योगदान दे रहे हैं तो कहते हैं सभी बातें लिखी हुए है सभी बातों पर चिंता दशाई गई है लेकिन मनुष्य वो पुतली है जो कभी समझता नहीं है कहतें नहीं समझेंगे तो हम अपने परे हैं जाने हैं इस बात से तो आपको भी समझ में आ गया होगा कि पर्यावरन और मनुष्य एक दुसरे के बिना जीवित नहीं रह सकते अगर आप पर्यावरन को जीवित रखोगे तो आप भी जीवित रहोगे अगर पर्यावरन नस्ट होता गया तो मनुष्य भी जीव अभी मुझे बहुत अजीव लगता है, जो यह सब पर के आगे बरे बरे अफसर बन जाती है, कहते हैं, सभी बच्चे जो बड़े मेनत करके बरे बरे अफसर बनती है, और वो सब इन्ही सब्दों को पर के आगे बनती है, लेकिन जैसे उनको पोस्ट प्राप्त हो जाता है तो सारी बाते धरी के धरी रह जाती है ये बड़े ही अफसोस की बात है कहते हैं जिससे हमारा जीवन का सुट्व बस सकता है हमें उस पे कदम उठाने की जरूरत है सरकार आज जो फ्री करने के आड़ में पर्यावरन को नश्ट करती चली जा रही है वो बहुत दुखदायक पर स्थिती है और आने वाला समय में इसका हर एक मनुश्य पे प्रभाब देखने को मिलेगा कर दो कर दो कर दो लिए है